हलो फ्रेंट्स आज हम पार्ट 11 की वीडियो देखने जा रहे हैं पार्ट 10 में हम एक्स की प्लस फाइव वाले कोशन्स देख चुके थे तो आईए स्टार्ट करते हैं पार्ट 11 अभी तक किसी ने अगर मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज एक वार आप सस्क्र सब्सक्राइब कर लीजिए जिसे नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा यदि एक्स प्लस वर अपॉन एक्स इकल टू एन दिया हुआ है और एक्स की प्लस प्लस वर अपॉन एक्स की पॉबर सिक्स का वैलू अगर पूचा जाएगा यहां मैं अभी बात कर रहा हूं प्लस से प्लस का पार्ट 12 में बात करूंगा माइनस से माइनस का तो देखें जदी एक्स प्लस वर अपॉन एक्स एकल टू एन दिया हुआ है देन मेरे को एक्स की पॉबर सिक्स प्लस वर अपॉन एक्स की पॉबर सिक्स का वैलू फाइंड आउट करना है तो जैसा कि हमने पार्ट 10 में देखा था X की पावर 5 वाले questions के लिए हमने X square का multiply X cube के साथ किया था अब यहां मेरे को X की पावर 6 से चाहिए तो इसका मतलब मैं X की पावर cube वाले का multiply X की पावर cube वाले के साथ करूँगा तो मैंने क्या किया X की पावर cube प्लस 1 अपन x की power cube का multiply किया x की power cube plus 1 upon x की power cube के साथ तो यहां से मेरे को मिलेगा इन दोनों का multiply करूँगा तो x की power 6 plus 1 upon x की power 6 और plus क्या मिल जाएगा 2 अलग से मिल जाएगा अब 2 को वहां ले जाओंगा तो x की power 6 plus 1 upon x की power 6 का value निकालूंगा तो x q plus 1 upon x cube x q plus 1 upon x cube और 2 वहां जाके क्या हो जाएगा माइनस का 2 तो इस फॉर्मले को आप सीधा सीधा याद भी रख सकते हो मैंने आपको निकालना सिखा दिया है यह बहुत ही important formula है अब अपन जानते हैं यदि x प्लस 1 upon x equal to n दिया होता है तो x q plus 1 upon x cube का formula होता है n q minus 3n यह मैं आपको पहले करा चुका हूँ सेम x plus 1 upon x से x q plus 1 upon x cube निकालूंगा तो इसका formula होता है n q minus 3n और minus 2 आपका चली रहा है अब n q minus 3n two times आ रहा है तो हम इसको ऐसे लिए सकते हैं क्या n q minus 3n का holy square और minus 2 तो आप सिधा सिधा इस formula को याद रखेगा within 2 second में आप अपना answer निकाल सकते हो यह आया कैसे वो मैंने आपको समझा दिया है तो x की power 6 plus 1 upon x की power 6 इसको सिधा सिधा जाद रखे है n q minus 3n का holy square minus 2 देखे एक्जांपल से समझते हैं इसको यदि x plus 1 upon x equal to 3 दिया हुआ है then find the value of x की power 6 plus 1 upon x की power 6 मेरे को इसकी value find out करनी है तो चुकि we know that x की power 6 plus 1 upon x की power 6 का formula होता है x q plus 1 upon x cube x q plus 1 upon x cube minus 2 तो देखें यह वाला formula में यहापर note down कल दिया है अब x q power q plus 1 upon x q power q x plus 1 upon x equal to 3 से नकालूँगा तो यहाँ n की value मेरे को कितनी दियो ही है 3 दियो ही है उसकता n की value 2, 4 कुछ भी दे रख्यी होती यहाँ n की value मेरे को 3 दियो ही है तो 3 का q minus 3n n q minus 3n formula होता है इसका x plus 1 upon x equal to n है तो x q plus 1 upon x cube का formula होता है n q minus 3n तो n वराबर 3 है तो 3 का q minus 3 into 3 3 का q minus 3 into 3 और minus 2 आपका formula मेरे होता ही है तो 3 का q 27 minus 9 किया तो 18 आगया 27 minus 9 किया तो 18 आगया और minus का 2 चली रहा है 18 into 18 हो गया 324 minus 2 तो answer जाएगा 322 तो x की power 6 plus 1 upon x की power 6 का जाएगा 322 बस आपको दोनों formula याद रखने है यह वाला formula याद है तो आपको यह automatic formula याद हो जाएगा और x plus 1 upon x से x q plus 1 upon x q में पिछले parts में आपको पढ़ा चुका था जिन students ने मेरे पिछली बाले parts की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले आप मेरे पिछली बाले parts की वीडियो देखेगा उसका link आपको description में provide करा दिया जाएगा तो आसा कहता हूं यह वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो ज्यादा से ज्यादा आप इसको share करें like करें और चैनल को subscribe करें thank you